Hello friends, Home Foods By Chanchal में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे शिकंजी मसाला। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पे दो चम्मच जीरा ले लिया है, दो चम्मच भुना हुआ जीरा ले लिया है। आप देख सकते हैं इसे मैंने भून के काला नहीं किया है, बस इसे मैंने हल्का सा भून लिया है। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच काला नमक ले लिया है, आधी चम्मच जो नॉर्मल नमक हम खाते हैं वो ले लिया है, एक चम्मच Chat Masala. अगर आपके पास Chat Masala नहीं है तो आप नॉर्मल अमचूर पाउडर भी ले सकते हैं। एक चम्मच सोंठ का पाउडर और एक चम्मच काली मिर्ची। ये सभी मसाले हमने एक ही चम्मच से नापे हैं। मैंने इसी छोटी चम्मच से सब मसाले नापे हैं। दो दो चम्मच जीरा और बाकी एक एक चम्मच मसाले। आप एक ही चम्मच फिक्स कीजिएगा नापने के लिए। तो चलिए हम अपना मसाला बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक मिक्सर का जार ले लिया है, इसमें अपना जीरा डालेंगे, सादा जीरा, भुना हुआ जीरा, काली मिर्ची, सौंठ पाउडर, Chat Masala, काला नमक और रेगुलर नमक। इसे हम बारीक मिक्सर में पीस लेंगे। हमने सभी को अच्छे से पीस लिया है मसालों को, आप देख सकते हैं एकदम बारीक पीसा है। तो चलिए इसे अब हम अपनी एक शिकंजी बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक गिलास ले लिया है, इसमें हम एक चम्मच शिकंजी मसाला डालेंगे। मसाला आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, कितना आपको पसंद है। पिसी हुई शक्कर, मैं यहाँ पे पिसी हुई शक्कर ले रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल शक्कर भी ले सकते हैं। नींबू का रस, ठंडा पानी, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे शक्कर के घुलने तक। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो हमारी मसाला शिकंजी बनके तैयार है। आप इसे सोडे के साथ भी बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी लग रही है शिकंजी मसाला। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसे लगे। इसे आप आराम से स्टोर करके दो से तीन महीने तक फ्रिज में रख सकते हैं। गर्मियों का सीज़न चालू है, जब भी आपका मन करे मसाला निकालिए, फटाफट से शिकंजी बना लीजिए, आपका काम भी आसान हो जाएगा। बार बार मसाला बनाने का झंझट नहीं, एक बार में बना के दो से तीन महीने तक इसे हम स्टोर करके रख सकते हैं। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसे लगा। मेरी वीडियो पूरी देखने के लिए thank you. और मेरे channel Home Foods By Chanchal को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बेल के बटन को दबाना ना भूलेगा। Thank you.